उसको नंगा करो। तुमने वही चीजें की, बिना कपड़े फाड़े तुमने अपनी औरत की इज्जत उछाली। और तुम्हारे साथ साथ उन सभी ने, उन सभी का बोल रही हूं जिन सबने इस आग में रोटी सेकी है, अपने हाथ सेके हैं। ऐसा कोई नहीं है गोरखपुर में जिसने इन चीजों का फायदा ना उठाया हो। और ये बोलते हुए मुझे आज बिल्कुल भी शर्मिंदगी नहीं हो रही है।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है pammi with Taruna. मैं Taruna स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। अभी अभी मैंने एक वीडियो देखा जिसके अंदर, जिसमें आपको पता होगा कि विष्णु जेल से बाहर आ गया है, बेल मिली है उसको, और उसके बाद उसने जो क्रिया है वो की है मालती की। तो पहला सवाल तो मेरा ये था कि मालती, क्योंकि उसको पुलिस ने पकड़ा नहीं था, विष्णु को पुलिस लेकर नहीं गई थी, वो जानबूझ के जाकर पुलिस वालों के साथ खुद जाके अपने आप को उसने हवाले किया था कि मुझे रख लो, कहीं मालती के परिवार वाले मुझे मारपीट ना कर दें या कहीं ऐसा ना है गुस्से में आके मेरे साथ कुछ अनहोनी हो जाए। तो चलो ठीक है, उस टाइम उसने किया, पर वो मालती को कहते हैं ना, जब तक पति रहता है तो पति के कंधों पे ही औरत को, पति के कंधे पे ही औरत जाती है, तो वो चीज़ें नहीं हुई, पहली चीज़। दूसरी बात क्या थी, जब ये सब चीज़ें हुई हैं तो उसकी आंखों में रत्ती भर भी आंसू नहीं था, रत्ती भर भी पछतावा नहीं था कि मालती गई है, कि क्या हुआ है उसके बच्चे के अब क्या होगा, ये सब चीज़ें कुछ नहीं था उसको। दूसरी बात मैं आपको बता देती हूँ कि अभी जब बेल से आया है विष्णु, आने के बाद वो जो अब दिखा रहा है, दिखा रहा है कि मालती का श्राद्ध किया है, ये सब चीज़ें की हैं, तो पहला जो भाग था, पहला जो पार्ट था, जब मालती डेथ कर गई थी, उसके बाद पोस्टमार्टम के लिए उसको लेके गए थे, तो वहां पे तुम्हारी फैमिली का कोई भी बंदा नहीं पहुंचा, कोई भी जो अपने आप को देवर कहते थे उसके, जो कहते थे, अब जो भाषण दे रहे हैं इस चीज़ का कि हम भगवान की फसल है, कभी भी वो काट सकता है। देखो ये मुहावरे सब चीज़ें ठीक हैं, पर वो तब मुमकिन होता है जब वो इंसान अपनी मौत मरता है। जब वो अपनी मौत नहीं मरता ना, तब ये सब चीज़ें नहीं होती हैं। अभी तुम किसी को लेके बैठ जाओ और कहो कि ये सब चीज़ें खत्म करनी है, उसको तुम ऊपर वाले ने थोड़ी वो चीज़ें लिखी हैं, वो तो तुम खुद करना चाहते हो। तो इसीलिए ना हर चीज़ को ऊपर वाले के ऊपर मत ब्लेम करा करो कि भगवान की फसल है, वो कभी भी काट सकता है, कभी भी कुछ भी कर सकता है। उस टाइम तुम्हारा अपना जो तुम्हारा फर्ज था, तुम अपने आप को भाभी देवर बोलते हो उनके, उसकी देवरानी है, उसके सास ससुर, पूरी फैमिली थी। ऐसा नहीं था कि मालती के ससुराल में कोई नहीं था, ठीक है। विष्णु जेल में चला गया था, बाकी लोग तो जेल में नहीं गए थे ना। विष्णु ने तो अपने आप को अरेस्ट किया करवाया था कि मैं मुझे अरेस्ट कर लो, कहीं ऐसा ना हो कि उसकी फैमिली मेरे ऊपर आकर कुछ मतलब ब्लेम कर दे और मेरे साथ कुछ अनहोनी हो जाए, इसलिए अपने सेफ्टी के लिए वो जाकर वहां फंसा था खुद से। आज आज उसे बेल मिल गया क्योंकि वो खुद गया था, उसको लेके थोड़ी गई थी पुलिस। तो ये सब चीजें हुई। बेल मिलने के बाद अब देखो, जीते जी तो तुमने उसे छोड़ा नहीं, उसकी क्या क्या तुमने नहीं करा, ठीक है, उसके साथ जो किया तो आज वो
सब कुछ छोड़ छाड़ के जा चुकी है, पर उसकी आत्मा अभी भी यही होगी, तुम्हारे आसपास ही मंडरा रही होगी। उसका रीजन ये है क्योंकि वो अपनी मौत तो मरी नहीं है, और जिसकी वजह से वो मरी है उसे तो भैया वो छोड़ेगी नहीं। कहते हैं ना, अब तुम्हारी बात ले लो, क्योंकि तुम्हारे जो भाई साहब हैं, जो तुम्हारी बॉडियां हैं, तो अब जब रिश्ते निभा रहे हैं, रिश्ते दिखा रहे हैं, विष्णु के आने के बाद जो कैमरा फेस कर रहे हैं, कैमरे के सामने अपनी बातचीत रख रहे हैं, वो उस टाइम कहाँ चले गए थे जब पोस्टमार्टम के लिए मालती वहां गई हुई थी? ठीक है, उसके साथ कोई उसके परिवार वाला नहीं था, सिर्फ पुलिस वाले लेकर गए थे, पुलिस वालों ने ही सब चीजें किया और मालती के परिवार वाले वहां पहुंचे थे, ना कि ससुराल वाले। ठीक है, बातों को गोलमोल घुमाना इतना आसान नहीं होता जितना तुम बोल के दिखा रहे हो। तुम्हारे लिए तो बहुत आसान है सारी चीजें, किस किस को तुमने ब्लेम नहीं किया उसके साथ। अब अब जो स्टोरी निकल के आ रही है ना, मैं उसके बारे में थोड़ी आप लोगों को बता देती हूँ। देखिए, ये बात मैं आपको पता है कि मैं कभी भी ऐसा जो होता है ना, मैं बहुत सोच के समझ के तब आप लोगों के सामने कोई चीज़ लेके आती हूँ। ऐसा नहीं कि अभी मैंने पाँच मिनट पहले वीडियो देखा और मेरा मन हुआ चलो मैं वीडियो बना देती हूँ, ऐसा मैं काम नहीं करती हूँ। इसीलिए मैं बहुत सोच समझ के और टाइम लेकर वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि मुझे पता है जो मैं अपनी ऑडियंस को दिखाऊंगी उसमें मेरी ऑडियंस ट्रस्ट करेगी। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि जो चीज़ मैं आपको बता रही हूँ वो फालतू की नहीं है। अगर अब तक भी आपने मेरी वीडियो इतनी देखी है ना, तो उसके बाद आपको यही ट्रस्ट हो रहा होगा कि हाँ जो अब ये बोलने वाले हैं उसमें गलत कुछ नहीं है, क्योंकि मैं गलत बोलती नहीं। अब तक इतनी वीडियो आपने देखा मालती के क्या क्या हुआ, सब लोगों ने जाकर अपना अपना व्यूज बटोरा, किसी ने मौका नहीं छोड़ा, किसी ने इतना सा मौका नहीं छोड़ा कि चलो हम क्यों इस चीज के पीछे पड़ते हैं, हम क्यों इस चीज को आगे लेके जाते नहीं। सबने मौके का फायदा उठाया, उन्हों उन तक ने उठाया जो कि एक टाइम पे ऐसा होता था जब मालती अपने रूम में से निकलती थी तो कैमरा उसकी छाती पे लगा दिया जाता था, उसके थोबड़े के ऊपर फिट कर दिया जाता था कि हाँ अब भाभी क्या बोलेंगी। मतलब जब वो मतलब अब तो ना तुम लोगों की उन चीजों को देख के ये चीजें अंदाजा हो गया कि इंसान है तो भी उसकी इज्जत नहीं करनी, और जब वो मर गया तब भी उसकी इज्जत नहीं देनी है। ये हाल है। अब उसके ऊपर ऐसे ऐसे इल्जाम लगाए जा रहे हैं, ऐसी ऐसी बातें की जा रही है, अपने आप नहीं वकील के थ्रू, क्योंकि अब अगर वो बोलेंगे तो कपड़े फटेंगे, फिर मानस जाने क्या क्या चीजें हो जाती हैं, वो चीजें मैं नहीं बोलना चाहती हूँ। पर फिर भी अभी भी तुम्हारे पास समय है, जो हुआ है उसके ऊपर पछतावा होने की वजह तुम और ज्यादा अपने मतलब कहते हैं ना गंद फैलाने पे लगे हुए हो, उसको मरने के बाद भी उसको चैन से नहीं जीने दे रहे हो, कहते हैं ना मरने के बाद भी उसको मुक्ति नहीं मिलने दे रहे हो, वो वाला हाल कर रहे हो तुम लोग। देखो ऐसा कोई नहीं है जिसने जलती आग में रोटी नहीं सेकी होगी, सबने सेकी थी, सब टोटली। कोई घर बैठ के वीडियो बना रहा था तो कोई बाहर बैठ के उसकी उस मौत का मजाक बना रहा था। ऐसी है, बहुत लोगों ने नौटंकी बोला, बहुत लोगों ने बहुत कुछ बोला। देखो चाहे कुछ भी करती थी, एंटरटेनमेंट करती थी, अपने लिए इतना करती थी, पर फिर भी ना आज जिस दिन वो डेथ करी उसके बाद उसकी जो अंतिम संस्कार हुआ, जो भी कुछ हुआ, क्या ससुराल वालों का इतना भी फर्ज नहीं था कि अपनी बहू के लिए वो कुछ पैसे कमाते सब थे? ऐसा नहीं कह रही हूँ कि नहीं कमाते थे, जो आजकल देवर निकल के आ रहे हैं, जो दौरानियां हैं, जो सास हैं, ससुर हैं, ठीक है, नंद हैं, पति तो चलो जेल में जाके बैठ गया, क्या वो तब भी ये नहीं कह सकता था कि तुम जाकर अपनी उस उन चीजों में लगाओ? नहीं, किसी ने नहीं कहा।
अगर वो कहता तो मंजूरी भी मिलती और सारे काम होते, पर ऐसा हुआ ही नहीं, होने ही नहीं दिया गया, तो कैसे ये सब चीज़ें होती। बहुत लोग बोल रहे हैं कि विष्णु अपने माइक अपने अपने माँ बाप से दूर रहता था, चलो मान लिया, वो मतलब नहीं रखता था, ठीक है, तो मतलब नहीं रखता था। जब वो बिहाने गया था, जब उसकी रिश्ते की बात हुई थी, क्या विष्णु अपने आप चला गया था? नहीं ना। खुद मालती की बहन ने ये चीज़ें क्लियर की थी कि वो लव मैरिज नहीं थी, रिश्ता हुआ था, परिवार मानते थे, सब चीज़ें हुए थे, पर उनकी जो माँ थी वो एक्सपायर हो गई थी, उसकी वजह से मालती को ये उसने उकसाया कि नहीं तुझे चलना होगा और यहाँ अब तेरा कोई भी नहीं है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं और बहुत सारी बातें ऐसी हैं, जब मैं आप लोगों के सामने पूरी आ, हर चीज़ रखूंगी ना, तब आपको लगेगा कि ये तो सोच के ही परे था, कैसे किसी को फंसाया जाता है, कैसे किसी के साथ क्या क्या चीज़ें की जाती है, उसको मेंटली डिस्टर्ब किया जाता है, उसके पास सिर्फ मात्र एक रास्ता छोड़ा जाता है, बस, या तो खुद कर दे या हम कर देंगे, ये एक ही रास्ता छोड़ते हैं। तो उसने बहुत कुछ अपनी सफाई दी, बहुत कुछ बोला, सब कुछ बताया बहुत सारे लोगों को। हमें भी ये चीज़ें लग रही थी, मुझे भी स्पेशली ये चीज़ें लग रही थी, क्योंकि व्यूज़ के लिए, क्योंकि ये मैटर व्यूज़ के लिए ही खेला गया था। वो कब व्यूज़ का मैटर रियल में अर्जुन ने कब उसको अपने ऊपर धारण कर लिया, क्योंकि उसने सोचा चलो शादी तो हो गई है, अब शादी हो गई तो मैं उसका पूरा फायदा उठाऊंगा, क्योंकि शादी पब्लिक कर दी गई है, ठीक है, वीडियो बनाया, पब्लिक कर दिया, अपनी पत्नी के साथ तुमने जो जो किया ना वो बहुत गलत है। भगवान ना करे कभी कोई आदमी ऐसा अपनी बीवी के साथ करे जैसा तुमने किया है। तुमने उस परमात्मा के नाम तक को कलंक किया है, तुम्हारा नाम तो विष्णु होना ही नहीं चाहिए था। इतना इंसान को नहीं गिरना चाहिए कि जब ऊपर वाले के पास वो पहुंचे ना तो उसको बोलने के लिए जवाब भी ना हो कि ये मैंने इस इसलिए किया था, ये मजबूरी थी। नहीं, तुम्हारी कोई मजबूरी नहीं थी, तुम्हारा इश्क था ना वो सिर चढ़कर बोल रहा था। और जब इस सिर चढ़कर बोलता है ना तो आदमी के पास ना एक ही रास्ता रह जाता है, क्योंकि औरत को हर तरह से तो बदनाम नहीं कर सकता वो, एक ही रास्ता रहता है और आखिरी रास्ता वही रहता है कि औरत के चरित्र पर उंगली उठाओ, उसको जितना हो सकता है उसको नंगा करो। तुमने वही चीजें की, बिना कपड़े फाड़े तुमने अपनी औरत की इज्जत उछाली, और तुम्हारे साथ साथ उन सभी ने, उन सभी का बोल रही हूं जिन सबने इस आग में रोटी सेकी है, अपने हाथ सेके हैं। ऐसा कोई नहीं है गोरखपुर में जिसने इन चीजों का फायदा ना उठाया। बिगड़ा और उसका कुछ नहीं बिगड़ा। और जितनी जो तुम्हारे वहां के सब लोग हैं ना जो कैमरा उठा के वीडियोस बनाते हैं, उनका भी कुछ नहीं गया। अगर गया है तो सिर्फ उस बच्चे की माँ, उस बच्चे का बाप, प्यार, सब चीज। अभी तो वो छोटा है, उसे क्या पता क्या हुआ क्या नहीं हुआ। कल को ये सब चीजें देखेगा तो तुम तो उसकी नजर से गिर जाओगे। क्या बोलोगे कि नहीं बेटा ये सब चीजें नहीं थी, मैंने प्लानिंग करके ये सब चीजें किया था। इंसान कुछ भी करता है पर इतना तो नहीं गिरता कि अपने बच्चों की नज़र में गिर जाए। तुमने तो कहते हैं ना रास्ते भी ऐसे खोदे हैं जो अपने, क्या बोलूं,
आप लोग कमेंट में बताना। अब तक आपने जितनी भी मेरी बात सुनी है, जितना भी आपने उस चीज़ को फील किया है, आपको क्या लगता है, क्या मालती के साथ जो हुआ वो खुद उसने किया है या उसके साथ? बताइएगा ज़रूर। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद कीजिएगा। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके कमेंट्स बहुत वैल्यू करते हैं मेरे लिए। आप वीडियो देखकर टाइम देते हैं, अपना वैल्यू टाइम देते हैं, उस टाइम को अगर आप मेरा वीडियो देखने के बाद आपका जो भी ओपिनियन निकल के आता है तो उसका मुझे रिस्पेक्ट करना चाहिए और मैं करती हूँ। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।